शुक्रवार रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन से मुलाकात की। करीब एक घंटे चली इस मुलाकात का भारतीय अमेरिकियों को बेसब्री से इंतजार था। इसके पहले बराक ओबामा और डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में मोदी का स्वागत कर चुके हैं। कोविड के चलते इस बार प्रधानमंत्री का कोई सार्वजनिक कार्यक्रम या पब्लिक गैदरिंग नहीं की गई थी। इसके बावजूद भारतीय मूल के सैकड़ों लोग व्हाइट हाउस के बाहर जुटे। इन लोगों में दुनिया के दो महान लोकतांत्रिक देशों के नेताओं की मुलाकात को लेकर खासा उत्साह देखा गया। कुछ लोग यहाँ छुट्टी लेकर पहुंचे थे क्योंकि इन्हें उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री मोदी उनसे मिल सकते हैं। हालांकि कोविड और प्रोटोकॉल की वजह से ऐसा मुमकिन नहीं हो सका, इससे कुछ निराशा जरूर थी। कुछ लोगों का कहना था कि उन्होंने न सिर्फ छुट्टी ली है बल्कि इसके बाद वो सपरिवार लॉन्ग ड्राइव करके व्हाइट हाउस पहुंचे हैं। व्हाइट हाउस पहुंचने वाले लोगों में कुछ कारोबारी भी शामिल थे। इन लोगों के मुताबिक कोविड के चलते उनके बिजनेस पर काफी असर पड़ा है, लेकिन उम्मीद यही है कि कुछ वक्त बाद चीजें पटरी पर लौट आएंगी। कुछ नौकरी पेशा लोग भी हैं। इन लोगों का कहना है कि अगर उन्हें प्रधानमंत्री से मिलने का मौका मिला तो वो चाहेंगे कि वो वीजा संबंधी मामलों पर बातचीत करें। बता दें कि इस दौरान भारतीय मूल के ज्यादातर लोग पारंपरिक भारतीय वेशभूषा में ही नजर आए। यहाँ ढोल की थाप सुनाई दी तो गरबा भी दिखा। इसके अलावा भांगड़ा भी नजर आया। कुल मिलाकर उत्सव का माहौल था। लोगों का कहना था कि अगर कोविड संबंधी दिक्कत नहीं होती तो प्रधानमंत्री उनसे मुलाकात करने जरूर आते। मोदी के लगभग हर अमेरिकी दौरे में उनका सार्वजनिक भाषण जरूर होता आया था। इसकी व्यवस्था इंडियन डायस्पोरा ही करता रहा है। हालांकि इस बार ये मुमकिन नहीं हो सका। कुछ लोगों का कहना था कि वैक्सीन सप्लाई को लेकर भारत सरकार ने जो फैसले किए हैं उससे दुनिया और खासकर अमेरिका में भारत का कद बढ़ा है। हालांकि ये लोग इस बात के लिए फिक्रमंद भी दिखे कि भारत में दूसरी लहर के दौरान हालत बेहद खराब हो गए थे और उसे भविष्य के लिए सतर्क रहना होगा। बता दें कि इस दौरान यहाँ पर सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का तराना भी गूंजा। यहाँ पर कुछ महिलाओं ने ये गीत गाया और इसके बाद इन्हीं महिलाओं ने छोड़ो कल की बातें कल की बात पुरानी नए दौर में लिखेंगे मोदी नई कहानी गुनगुनाया। इसमें गीत के बोल बदल दिए गए थे। यहाँ मौजूद महिलाओं के एक और समूह ने कुचिपुड़ी नृत्य पेश किया। ये महिलाएं इस भारतीय शास्त्रीय नृत्य के दौरान पहनी जाने वाली पारंपरिक वेशभूषा में नजर आईं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.